यूँ तो आपने कई प्रतिमाएं देखी होंगी इस वक्त मैं जिस जगे पर मौजूद हूँ वहाँ हनुवान जी का एक दिव रूप दिखारा हूँ यह उनकी पूँच है वस इससे अंदादा लगाई है और उसके बाद में भव्ग और विशाल काय प्रतिमाएं वहाँ बहुत ही सुन्दर रूप है अनुवान जी का और मैं कोशिश करता हूँ और तीछे से आपको इस रूप दिखाने की यहाँ अब भी काम चल रहा है और यह है इंदौर का प्तिस्त्र परवट तो इंदौर शहर में इस तरह का कोई परवट बना हुआ है यह जानकर आपको जरूर थोड़ा सा अश्चर होगा लेकिन यह अब धर्मिक और अधियात्मिक लिहा से खास तोर पर अखनुमान भक्तों के लिए एक बहुत बढ़िया तीर सिस्तल बनता जा रहा है यह कली मुझे पता लगा कि अश्च धातू की पतिमा है और 108 फीट इसकी उचाई है बहुत ही भग्जय है इसके समक्ष खड़े होकर तो एक दम दिव्य दर्शन बईरंगली के मिल रहा है और जैपूर में इसके अलग-अलग हिस्चों को बनाया गया था फिर यहां लाकर इस पतिमा को और इसके हिस्चों को असिंबल किया गया है इस पर अब भी कारे चल रहा है अलगि कंस्ट्रक्शन का काम जा रही है फिर भी बड़ी तादाद में शक्धालू यहां पर आ रहा है यह विशाल का एक गदा हनुमान जी की और यह हनुमान जी का दिव्य सुरूप तो इंदौर शहर में यह उसको देखने लाए कई चीज़े हैं लेकिन आपका जब भी आना हो इंदौर तो आप ज़रूर पित्र परवत पर पहुँचे बीजासन मंदिर से सीधे आप जब गोमट गिरी की तरफ जाते हैं तो कुछी दूरी पर यह पित्र परवत का रास्ता है में रूट पर ही यह रास्ता मिलेगा और इंदौर अब तो यूँ घना एक शहर हो गया है लेकिन यह इलाका आप भी आपको दूर दूर तक अर्याली जैसी दिखाई देगी और वाह सच मुझाच बड़ा ही दिव्य आनन इस स्वरूप को देखकर मिल रहा है ओम हनुमान अन्यनी सुनो वायू पुत्रो महावला रामेष्ठ फालगुण सखा पिंगाक्षो अमित विक्रमा उददी क्रमन शैव सीता शोक विनाश्नह लक्ष्वन प्राण दाताच दश गीवस्य दरपाह द्वाद शैतानी नामानी कपिंद्रस्य महात्मन स्वाप काल पठे नित्यम यात्रा काले विशेशता तस्समत्यू भहमनास्ती सर्वत्र विजयगवे चैश्वीराद